हेलो बच्चों, myself Sanjay Sahani, welcome to our YouTube channel Sigma Educator. और आज हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक नेम रिएक्शन है उसके बारे में बात करेंगे। नेम रिएक्शन है Reimer tiemann reaction. Reimer tiemann reaction बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ये आपका नीट चाहे आईआईटी किसी भी एग्जाम में बहुत ज्यादा मिलता है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है। नीट हो चाहे आईआईटी हो चाहे फिर आपका बोर्ड का भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ठीक है, तो इसको ध्यान से समझते हैं कि reimer tiemann reaction होती है। सबसे पहले ये देख लो, reimer tiemann reaction करता कौन है? फिनॉल reimer tiemann reaction करता है। फिनॉल क्लोरोफॉर्म से रिएक्शन करता है reimer tiemann में। तो देखो, जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पे फिनॉल, ये आपका हो गया फिनॉल। फिनॉल का फार्मूला क्या होता है बच्चों? C6H5OH। ये आपका क्या है बच्चों? फिनॉल है। इसकी रिएक्शन हम लोग किससे कराते हैं? क्लोरोफॉर्म से। और इसके साथ मिलाते हैं हम लोग एक्वस बेस। कोई भी एक्वस बेस ले लो, NaOH ले लो, KOH ले लो। तो हम ले ले रहे हैं यहाँ पे NaOH। ये बेस कैसा रहेगा? एक्वस रहता है। कैसा बेस होता है? एक्वस रहता है, ध्यान रखना इस बात को। और एक्वस एसिड के प्रेजेंस में रिएक्शन होता है। एसिड भी कैसा रहता है? एक्वस रहता है, ऐसे। ठीक है बच्चों, तो इसके प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है फिलहाल। तो ये बनाता क्या है, पहले हम डायरेक्ट बनाते हैं बच्चों की कंपाउंड बनता क्या है, फिर उसके बाद मैं मैकेनिज्म के बारे में बात करूंगा। इसका मैकेनिज्म बताऊंगा कि कैसे कैसे ये रिएक्शन कंप्लीट हुआ। तो ये बनाएगा ये OH और यहाँ पे अपना हो जाएगा CHO जुड़ता है, CHO connect हो जाता है, एक आर्थो पे और एक किस पे? पैरा पे आ जाता है। ठीक है बच्चों, आर्थो पे क्यों कनेक्ट होता है अभी मैं मैकेनिज्म में जब रेजोनेंस कराऊंगा तो बताऊंगा। इनसाइड आपको बता दे रहा हूं, OH जो है ना ये प्लस एम इफेक्ट है। मेसोमेरिक आप पढ़ोगे जीओसी में तो आपको पता चलेगा कि जो OH होता है वो प्लस एम इफेक्ट होता है। तो जो प्लस एम मेसोमेरिक इफेक्ट होते हैं वो नेगेटिव कहाँ डेवलप करते हैं? आर्थो पे करते हैं और पैरा पे करते हैं। इसको बोलते हैं रिंग एक्टिवेशन। मतलब ये क्या है, फिनाल की जो reimer tiemann reaction होती है तो ये फिनाल के बेंजीन रिंग में आर्थो और पैरा की रिएक्शन होती है ये, क्योंकि फिनाल अपने बेंजीन रिंग को OH की वजह से, क्योंकि OH प्लस एम है तो वो क्या करता है, रिंग को एक्टिवेट करता है और आर्थो और पैरा पे निगेटिव डेवलप करता है। तो हम जो भी रिएक्शंस कराते हैं इसमें आर्थो और पैरा पे कराते हैं। अभी मैं मैकेनिज्म है एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से। तो अभी देखो इसके बारे में बात करें तो इसका नाम क्या हो जाएगा बच्चों? आर्थो Hydroxy benzaldehyde, ortho hydroxy benzaldehyde, क्योंकि OH और CHO में सीनियर आपका CHO है, तो इसके अकॉर्डिंग चलेंगे तो बेंजल्डिहाइड हो जाएगा। तो इसके रिस्पेक्ट में OH आर्थो पे है, आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। और इसी को हम लोग बोलते हैं बच्चों, इसी को हम लोग बोलते हैं salicyl aldehyde, salicyl aldehyde, salicyl aldehyde. Ortho hydroxy benzaldehyde को हम लोग क्या बोलते हैं? Salicyl aldehyde. नाम याद रखना, salicyl aldehyde, ortho hydroxy benzaldehyde को। ये आपका क्या है, ये आपका क्या है? अब देखो ये CHO है तो इसके रिस्पेक्ट में OH पैरा पे चला जाएगा, तो इसको बोलेंगे para hydroxy benzaldehyde, para hydroxy benzaldehyde, para hydroxy benzaldehyde. इसको मैं थोड़ा इधर कर लेता हूं। अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछे कि जो reimer tiemann reaction कराते हो इसमें मेजर प्रोडक्ट कौन है, तो मेजर आपसे अगर कोई पूछता है, मेजर आपसे अगर कोई पूछता है तो इसको आप मेजर बताओगे, मेजर कंपाउंड, और इसको आप बताओगे माइनर कंपाउंड। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा ये मेजर क्यों है वो माइनर क्यों है, तो क्या बताएंगे? देखो यहाँ पे ये मेजर क्यों है, यहां से देखो इसको, यहां से समझते हैं। थोड़ा इसको मैं नीचे कर देता हूं। देखो ये चीज यहां से देखो OH है, CHO ऐसे बना सकते हो इस तरीके से। अरे यार ये कहाँ जा रहा है, H। अब देखो एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करते हैं फिनाल की, एसिडिक स्ट्रेंथ। तो एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए जीओसी में जब आप पढ़ेंगे तो आपको बताया जाएगा कि जो कोई भी एनायन होता है वो जितना ज्यादा स्टेबल होता है उतना ज्यादा वो एसिडिक कंपाउंड होता है। तो जब ये अपना H+ release करेगा यहाँ से, जब अपना ये H+ release करेगा यहाँ से, तो ये ऐसा बन जाएगा। कैसा बन जाएगा बच्चों? O negative और CH और यहाँ पे डबल बॉन्ड से O। तो अब क्या होगा बच्चों, अब क्या होगा, अब क्या होगा कि देखो इसी नेगेटिव को स्टेबल करना है, इसी एनायन को स्टेबल करना है, O negative जो है, ठीक है, जितना ज्यादा ये स्टेबल होगा उतना बढ़िया एसिड होगा ये। तो ये क्या करता है, ये यहां से हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है H के साथ O, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा। तो जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा तो यहाँ पे एक कीलेट बन जाएगा। देखो कीलेट बन गया कि नहीं बन गया, कीलेट। और जब कीलेट फॉर्मेशन हो जाती है तो बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाता है। ये देखो स्टेबल ज्यादा होगा कि नहीं हो गया, तो ज्यादा स्टेबल हो गया तो बढ़िया एसिड हो जाएगा, उतना ज्यादा एसिड हो जाएगा। तो इसीलिए ये मेजर होता है, क्योंकि इसके कंपैरिजन में इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है तो ज्यादा स्टेबल हो जाता है, इसलिए मेजर होता है और ये माइनर, मतलब ये बढ़िया एसिड है, ठीक है। तो कोई भी आपसे एक क्वेश्चन पूछ दे कि ये मेजर क्यों होता है, ठीक है, तो आप ये बताएंगे इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग से कीलेट बन जाता है, कीलेट फॉर्मेशन होता है तो वो ज्यादा स्टेबल होता है। तो देखो बच्चों, ये होती है Reimer tiemann reaction. शॉर्टकट भी मैं बताया, सिर्फ डायरेक्ट बताया, अभी मैं मैकेनिज्म बताऊंगा कि फिनाल क्लोरोफॉर्म से रिएक्शन करता है यहाँ पे एक्वस बेस के प्रेजेंस में, KOH भी हो सकता है, NaOH भी हो सकता है, और एक्वस एसिड के प्रेजेंस में रिएक्शन करता है। तो आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड बनाएगा, इसी को हम लोग सैलिसिलल्डिहाइड बोलते हैं। ये आपका मेजर होगा क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, और ये आपका माइनर होगा, ठीक है। अब आओ इसकी बात करते हैं हम लोग मैकेनिज्म की। मैकेनिज्म इसकी कैसे होगी, कैसे कैसे ये रिएक्शन होता है, एक एक स्टेप ध्यान से समझना है बच्चों, एक एक स्टेप ध्यान से समझना है। क्योंकि क्या हो रहा था आपका रिएक्शन, क्या था आपका रिएक्शन बच्चों, ये था। इसको हम लोग ऐसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं, ऐसे। आप लोगों का रिएक्शन ये था OH, और रिएक्शन क्या किया था CHCl3। Aqueous form में आप NaOH ले लो, H plus ले लो, H2O aqueous form में। तो फाइनल आपका प्रोडक्ट बना था ऐसा ऐसा OH CHO, और एक आपका बना था OH CHO। ठीक है भाई, ठीक है। तो चलो अब इसके मैकेनिज्म देखते हैं। इसको हम लोग यहाँ पे ऊपर कर देते हैं, यहाँ पे, ठीक। अब देखो सबसे पहले क्या होगा, इसके मैकेनिज्म देखेंगे तो सबसे पहले इसमें इंटरमीडिएट बनता है। इंटरमीडिएट कैसे बनता है, कैसे बनता है इंटरमीडिएट, कैसे बनता है, ऐसे बनता है। देखो H C, यहाँ पे आपका Cl ले लो, यहाँ पे Cl ले लो, यहाँ पे Cl ले लो, इसमें OH नेगेटिव आता है। अब तुम सोच रहे होगे कि OH नेगेटिव कहां से आया, तो बच्चों यहां से समझ लेना, NaOH में से आया। इसको आप जब ब्रेक करोगे तो देगा Na plus OH negative, ठीक है भाई। तो कहीं भी OH नेगेटिव में लिखा रहेगा, अटैक कराऊंगा OH नेगेटिव का, आप समझ जाना वो कहां से आया, NaOH में से आया, ठीक है भाई। अब ये क्या करता है, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसमें ज्यादा है तो ये इनको बुलाएगा, मेरे पास आ जा, रिएक्शन करते हैं, वाटर बनाते हैं, क्योंकि H plus यहाँ चला जाएगा तो H2 बना लेगा, ठीक है ना भाई। एसिड बेस की रिएक्शन हो जाएगी। देखो NaOH है, NaOH base है और ये एसिड, H के कारण ही तो एसिड है, बोलो एसिड बेस रिएक्शन कर लेंगे। तो क्या करता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन इनको दे देता है कार्बन को, और इनके पास चला जाता है, ठीक है। तो ये मिलके क्या बना लेंगे, H2, क्या बना लेंगे, H2 बना लेंगे, ठीक है। माइनस H2 लिख लूं, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, जो Cl है ये ऐसा हो जाएगा, Cl negative आ जाएगा यहाँ पे, Cl Cl Cl। अब Cl जो होता है क्लोरीन अच्छा खासा लीविंग ग्रुप होता है, ये भी अपना इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाता है, इनको छोड़ देता है। ये गया इनके पास, ये बुला रहा था, वाटर बना लिया, पानी निकाल दिया, और Cl electron लेके भाग जाता है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाता है, ऐसा बन जाता है, ऐसा C Cl Cl। अब इसको मैं यही लिख देता हूं H2O और आप यहाँ Cl negative, ठीक है भाई। इसको मैं मिटा दे रहा हूं। अब यहाँ देखो Cl देखो, यहाँ पे दो बॉन्ड बनाया है, Cl के आउटर में 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो बॉन्ड बनाया, दो यहाँ पे है, एक लोन पेयर के रूप में। अगर तुमसे कोई पूछ दिया कि इसका हाइब्रिडाइजेशन बताओ, तो देखो दो सिग्मा बॉन्ड और एक लोन पेयर, 2 + 1 कितना हो जाएगा 3, और 3 के लिए हाइब्रिडाइजेशन होता है sp2। क्या होता है, sp2 hybridisation. तो इस वाले कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या आती है, sp2 आती है। बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग बोलते हैं, ये है CCl2, इसको हम लोग बोलते हैं डाइक्लोरोकार्बिन, डाइक्लोरोकार्बिन। ये बहुत तगड़ा इलेक्ट्रोफाइल है, बहुत तगड़ा इलेक्ट्रोफाइल है, बहुत तेजी के साथ रिएक्शन करता है, बहुत तेजी के साथ अटैक करता है किसी पे। इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल। इसको आप ये बोल सकते हो बच्चों, ये बोल सकते हो this is most reactive electrophile, electrophile.
Most reactive electrophile, बहुत ज्यादा रिएक्टिव है ये, बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है। इसी कार्बीन को हम लोग इंटरमीडिएट बोलेंगे इस रिएक्शन की, Reimer tiemann reaction का। अगर कोई तुमसे पूछता है कि इंटरमीडिएट बताओ, क्या बताओ, Reimer tiemann reaction का इंटरमीडिएट बताओ, तो आप बोलोगे सर इंटरमीडिएट, Reimer tiemann का इंटरमीडिएट क्या होता है, कार्बीन होता है, CCl2 होता है। Is that clear? तो इंटरमीडिएट के रूप में आपको क्या मिला यहाँ पे, एसिड बेस की रिएक्शन कराया और एसिड बेस की रिएक्शन हुई तो आपका इंटरमीडिएट मिला कार्बीन। अब इसकी रिएक्शन हम लोग फिनाल के साथ कराएंगे। देखो अगर आपसे यहाँ पर Cl negative दिख रहा है तो समझ जाओ Na plus और Cl negative NaCl बना देगा। Is that clear? तो कहीं पर भी मैं Cl negative लिखा रहता हूं तो आप उसको समझ जाओ कि वो मैं क्या किया हूं, NaCl बनाया। अब यहां से देखो, ये मैं व्हाइट वाला ले लेता हूं, ऐसा ऐसा OH, इस पे OH नेगेटिव को पहले कराओ, OH नेगेटिव है तो OH नेगेटिव क्या करेगा, इनको बुलाएगा, एसिड बेस की रिएक्शन होगी, एसिड बेस की रिएक्शन होगी H के साथ, ठीक है। तो H क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा और इनके पास चला आएगा, ठीक है। तो एसिड बेस रिएक्शन में यहाँ पे माइनस आप H2 लिख सकते हो। देखो OH नेगेटिव का मतलब क्या, देखो NaOH में से आया है, NaOH base है और फिनाल एक तगड़ा एसिड होता है रेजोनेंस के कारण। तो बताओ एसिड बेस की रिएक्शन होगी तो H plus यहां से अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, तो H plus OH negative के साथ H2 बना लेगा कि नहीं बना लेगा? तो आपका कुछ यहां पर ऐसा मिलेगा, ऐसा O negative मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बोलो, मिलेगा ना। अब क्या करेगा, अब देखो रेजोनेंस कंजुगेशन है कि नहीं है, तो आप यहां से रेजोनेंस करा के क्या कर सकते हो, इसके नेगेटिव चार्ज को, यानी कि लोन पेयर समझ लो इसको, नेगेटिव का मतलब एक लोन पेयर के बराबर है, एक तो उसका खुद का इलेक्ट्रॉन, एक किसी से ले लिया, तो दो इलेक्ट्रॉन हो गए कि नहीं हो गए, दो इलेक्ट्रॉन एक लोन पेयर के बराबर होता है कि नहीं होता है। तो रेजोनेंस कराओ, कंजुगेशन कराओ, ये नेगेटिव यहाँ पे डबल बॉन्ड बना लेगा, पाई बॉन्ड बना लेगा, तो ये पाई बॉन्ड लोन पेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैसा बनेगा, कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा, ऐसा O negative, और ये तो एज it is रहेगा, यहां आ गया नेगेटिव। अब देखो ये नेगेटिव आया ना, ए भाई मैं यहाँ नेगेटिव लगा दिया क्या, ये तो हो गया ना। अब देखो कार्बीन दौड़ता आएगा, यहाँ पे अटैक करना है इसको, क्योंकि कार्बीन को दिख गया इलेक्ट्रॉन। यहां देखो, यहाँ पे नेगेटिव, तो अब ये अब इन पे अटैक कर देगा नेगेटिव पे, ठीक है, क्योंकि आपका इसको तो इलेक्ट्रॉन ही चाहिए ना, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ ज्यादा दिख रही है। अच्छा आप ये सोच रहे होंगे कि ओ पे नेगेटिव था, यहाँ भी तो कर सकता था कार्बीन, लेकिन देखो न्यूक्लियोफिलिक जो रिएक्शन होती है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, तो उसमें C negative और O negative में इसकी ज्यादा होती है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कार्बन की, इसीलिए कार्बन पे फास्ट होता है, इसीलिए रेजोनेंस करा के वो कार्बन पे आया है। ठीक है बच्चों, तो चलो देखते हैं आगे क्या कहानी बनती है, आगे क्या कहानी बनेगी। ऐसा बनेगा, ये कैसा बनेगा, O negative, ये तो ऐसा रहेगा, C Cl Cl। ये बताओ, ये देखो ये वाला कार्बन की वैलेंसी 1 2 3, एक हाइड्रोजन यहाँ पे होगा कि नहीं होगा? मैं ऐसे लिख दूं क्या, चलेगा, कोई दिक्कत? तो अब ये अपना नेगेटिव इसको दे दिया, ये जब इस पे अटैक किया तो इसका तीर आप थोड़ा ऐसे लगा लो, ये नेगेटिव यहां चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा? तो आप यहां नेगेटिव लगा दो। अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, ऐसा होगा, ये बॉन्ड यहाँ पे बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो अब जब ये बॉन्ड बना लेगा, ये बॉन्ड, ये भाई मैं यहाँ क्या किया हूं यार, थोड़ा सा इसको हम ऐसे कर लेते हैं, ये मैं यहाँ पे लगा दिया हूं नेगेटिव चार्ज, यहाँ तो डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है ना, ठीक है, अब ठीक है। अब देखो, अब ये यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन जब करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा, ओ पे नेगेटिव आ जाएगा। तो अब बताओ, ये जब हाइड्रोजन इसको इलेक्ट्रॉन दिया तो H+ के रूप में आएगा, तो इसको भी तो चाहिए इलेक्ट्रॉन, तो ये वाला हाइड्रोजन जो है इसके नेगेटिव के पास आ जाता है, ठीक है। तो अब यहां से क्या बनेगा, मैं इसको थोड़ा ऊपर करता हूं, थोड़ा सा ऊपर करूंगा तो कुछ तो कट ही जाएगा, चलो यहां देखते हैं। अब यहां से देखो बच्चों, यहां से तो यहां से क्या हो जाएगा, अब यहां से ऐसा हो जाएगा, ये O negative होगा कि नहीं होगा, O negative, और ये देखो ये तो ऐसे रहेगा और यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा। देखो ये डबल बॉन्ड बना लेगा कि नहीं, पाई बॉन्ड। अब देखो ये वाला H इस कार्बन पे आ जाएगा, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, Cl और Cl लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? तो ये चीज हो गया ऐसे। अब उसके बाद देखो क्या करेंगे, अब उसके बाद आप क्या करोगे, NaOH से रिएक्शन करा दो। देखो NaOH aqueous form में है, अल्कोहलिक फॉर्म में नहीं रहता है। यहाँ पे SN2 reaction होती है। कौन सी रिएक्शन होती है? SN2 reaction होती है। SN2 कौन सी रिएक्शन? SN2 reaction. SN2 reaction में क्या होता है, एल्काइल हैलाइड की एक्वस फॉर्म में NaOH होता है, उसी से रिएक्शन कराते हैं। अब देखो दो Cl है कि नहीं है, इन दोनों Cl को हटाने के लिए हम NaOH से रिएक्शन कराएंगे एक्वस फॉर्म में SN2 reaction. तो बताओ बच्चों, दो Cl है, दो Cl को हटाने के लिए आपको 2 NaOH लगेगा कि नहीं लगेगा? तो कैसा बनेगा ये, कैसा बनेगा ये, ऐसा बनेगा, O negative CH CH OH और OH। तो बड़ा गड़बड़ हो जा रहा है भाई, इसको मैं थोड़ा किधर जा रहा है, इसको हम थोड़ा इधर कर देते हैं। हाँ अब ठीक है। देखो दोनों Cl को OH हटा देगा ना, और आपका दो Cl है तो NaCl बन जाएगा, 2 NaCl बन जाएगा। तो अब यहां से देखो एक कार्बन पे जब दो OH होते हैं तो स्टेबल नहीं होता है, वहां से वो H2O के रूप में रिलीज होता है। जब आप इसको हीट करोगे तो, जब आप इसको हीट करते हो तो इसका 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 एक OH, इसका एक OH ले लो और इसका एक H ले लो और बना लो क्या, H2O। क्या बना लो बच्चों, H2O। तो कैसा बन जाएगा, कैसा बन जाएगा, O negative, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, CHO। देखो CHO हो गया कि नहीं, एक O बचा कि नहीं बचा, CHO बन गया ना। अब उसके बाद देखो इस रिएक्शन में H+ भी यूज कियो एसिड एक्वस फॉर्म में, तो फिनाइल एसिडिक होता है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, इसको एसिडिक कर दो। क्या कर दो, एसिडिक कर दो। इसको क्या कर दो, एसिडिक कर दो।
तो H plus मिला दो इसमें, तो ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा OH और CHO। तो ये आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड अपने को चाहिए था ना, आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड मिल गया कि नहीं मिल गया? तो इसी तरीके से मैकेनिज्म आप इसका करा सकते हो। और यहाँ देखो बच्चों एक और इंपॉर्टेंट चीज इसमें क्या है, अगर ये क्वेश्चन पूछ देता है कि reimer tiemann reaction जो होती है, reimer tiemann reaction जो होती है, इसका आरडीएस क्या होता है, आरडीएस रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। तो ये वाला स्टेप है, सबसे स्लोवेस्ट स्टेप ही होता है ना आरडीएस। तो आरडीएस इसका ये वाला स्टेप है, ये कौन सा स्टेप होगा इसका, आरडीएस होगा, आरडीएस, आरडीएस। तो ये वाला जो स्टेप होता है इसके साथ जो कार्बीन रिएक्शन करता है, जो कंपाउंड बनाता है, इसको बोलते हैं हम लोग आरडीएस, ठीक है। तो इस मैकेनिज्म में क्या क्या आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। reimer tiemann reaction का इंटरमीडिएट क्या है, डाइक्लोरोकार्बिन, ये इलेक्ट्रोफाइल है और बहुत तेजी के साथ रिएक्शन करता है, मोस्ट रिएक्टिव इलेक्ट्रोफाइल। और इस रिएक्शन का आरडीएस क्या है, तो ये वाला स्टेप आरडीएस हो गया, ठीक है। और मेजर प्रोडक्ट कौन सा होता है, आर्थो वाला होता है, क्योंकि उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। Is that clear? Okay, चलो तो आपको मैकेनिज्म अच्छे से समझ में आई होगी, एक बार प्रैक्टिस कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब आगे देखो कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके। अब यहां से देखो एक तो क्वेश्चन आपके सामने नजर आ ही रहा है, तो क्या करना है बच्चों, क्या करना है, एक चीज मैकेनिज्म में और ध्यान देना। यहां से देखो ये वाला देखो H है ना, ये वाला H, यही H यहाँ पे आके CHO बना रहा है, देखो यही वाला H आके यहाँ पे जुड़ रहा है। It means ये कि अगर मैं कुछ ऐसा देता हूं क्वेश्चन, अगर मान लो मैं कुछ ऐसा देता हूं, OH है, मान लो यहाँ पे D है, ठीक है, तो इसका जब reimer tiemann reaction कराओगे, CHCl3 NaOH लोगे और आपका मान लो H plus है और H2 है, मान लो मैं इसको बुक कर देता हूं, इसको भी बुक कर देता हूं, तो पैरा बुक हो गया, ये भी इधर का आर्थो बुक है, ये वाला है, तो यहां से आप कराओगे तो क्या बनेगा, OH, ध्यान रखना CDO बनेगा, CDO, CDO क्या बनेगा, CDO। इस चीज को ध्यान रखना क्योंकि यही वाला D CHO बनाता है, ये नहीं कि CHO बना ले, ठीक है। आगे देखो, अब जैसे मान लो अगर मैं कुछ ऐसा दे देता हूं इस तरीके का, OH है ऐसा, और रिएक्शन में करा रहा CHCl3 plus NaOH H, H की जगह पर दे दिया D plus H2। अब बताओ तुम क्या बनाओगे, ये देखो OH CH तो बनाओगे क्योंकि यहाँ पे H है, लेकिन यहाँ क्या OH होगा, यहाँ पे OH होगा। मैकेनिज्म में देखो, देखो लास्ट में H plus किए हैं तो एसिडिफाई वाला H plus आ रहा है यहाँ पे, तो इस चीज को ध्यान रखना। अगर मैं D plus लिखा हूं, अगर मैं D plus लिखा हूं यहाँ पे, तो यहाँ पे बच्चों OH ना होके क्या होगा, OH ना होके क्या होगा, OH ना होके यहाँ पे होगा OD। ए भाई तो मिटा दिया मैं, OD क्या होगा, OD। Is that clear? समझ में आया? बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलो क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो तुम्हारे सामने एक क्वेश्चन दिया है, इस तरीके का क्वेश्चन दिया रहे तो तुमको कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ इसका आर्थो और पैरा चेक करो। आर्थो वाला मेजर होगा, आर्थो बनाओ इसका, देखो आर्थो इसका, ये देखो यहाँ पे बढ़िया बनेगा, ये भी आर्थो, लेकिन यहाँ पे अच्छा बनता है इसका। तो सीधे सीधे तुमको कुछ नहीं करना, ऐसा बनाना है, ऐसा ऐसा और ये ऐसा, और यहाँ पे आपका OH है, यहाँ बस CHO कर दो, काम खत्म, बन गया तुम्हारा फाइनल प्रोडक्ट। कितना आसान है। Reimer tiemann reaction phenol की होती है, और CHCl3 देखो, NaOH देखो, H plus है, इनके प्रेजेंस में होता है, पहचान लोगे reimer tiemann reaction. और ये सीधा सीधा बना लो, काम खत्म। अगला क्वेश्चन देखो, ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखो आर्थो पोजीशन इसकी बुक है तो पैरा पे रिएक्शन होगा, reimer tiemann है ना, आर्थो बुक है तो पैरा पे होगा, तो पैरा पे होगा, तो पैरा पे क्या बनाओगे, OH O CH3, तो CHO तुम कहाँ लगाओगे, पैरा पे, यही आपका मेजर होगा क्योंकि आर्थो तो बुक है ना। चलो ये देखो ये वाला, अब इसमें देखो कहाँ बुक है, पैरा वाला बुक है, आर्थो पे तो पहले कराते ही है, यही तो आपका मेजर होता है। तो ये ऐसा हो जाएगा OH CHO और ये CH3, ठीक है। मेजर कंपाउंड यही सब होंगे। कितना आसान है, आसान है ना, ऐसे ऐसे करा लेते हैं। एक आधा और देखते हैं, ये वाला देखो, अब यहां से देखो दो दो रिंग दिया हुआ है। अब ये OH फिनाल है तो यहां से देखो ये आर्थो बुक है इसका, इधर भी बुक है, ये पैरा भी बुक है, यहां से फिर बनाया, फिर आर्थो बुक, फिर आर्थो बुक, ये वाला एक पोजीशन यही बच रही है, इसी पे करा दो। सिर्फ आपको भुलवाने के लिए बड़ा बड़ा देता है, बाकी सब इजी ही है, कुछ इसमें प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा ऐसा हो गया खत्म, यहां से H लगा दिया, खत्म, आसान है ना Reimer tiemann reaction. Is that clear? और भी कोई है क्या? नहीं, आप कोई नहीं। तो I hope आपको बड़े अच्छे से मैकेनिज्म समझ में आई होगी reimer tiemann की।
तो ये ध्यान रखना भाई, Reimer tiemann reaction बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आप reimer tiemann की जितनी भी प्रॉब्लम्स है सॉल्व करिए, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। मैकेनिज्म को एक दो बार रिवाइज कर लो, वीडियो को बैक कर करके देख लो, समझ में आ जाएगा अच्छे से, ठीक है। तो अगली वीडियो में हम लोग एक और नेम रिएक्शन के बारे में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thank you, have a nice day.